आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे questions for upcoming railway pharmacist exam. तो बच्चों, जैसे कि आपको पता है, हमने अपने चैनल पे railway pharmacist एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग पूरी ही सीरीज चलाई है, जहां पर जितने भी क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं इन तरह के एग्जामिनेशन में, वो हम आपसे डिस्कस करते हैं। और तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है आपको अगर सारे क्वेश्चंस को आप ध्यान से सुनते हैं, उनकी एक्सप्लेनेशन पर आप ध्यान देते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए अपने एग्जामिनेशन के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बच्चों, मेरा नाम स्तुति है, मैं एक रजिस्टर्ड PHARMACIST हूँ, करंटली यूएसए में सेटल्ड हूँ और यहीं से आपके लिए सारा कंटेंट बनाती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। सो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे अपनी आज की इस वीडियो का। पूछ रहे हैं आपसे एक हीलिंग एजेंट का नाम जिसका इस्तेमाल किया जाता है हैंड क्रीम्स में। तो पहले एक इस हीलिंग एजेंट का नाम हम देख लेते हैं डिफरेंट ऑप्शंस में से बच्चों। आंसर है इसका ऑप्शन ए यूरिया। अब देखिए, सबसे पहले हैंड क्रीम्स होती क्या है, तो ये ऐसी क्रीम्स होती हैं जिनको अपने हाथों और पैरों पे लगाया जाता है जिससे कि उसका मॉइस्चर मेंटेन रहे। बहुत बार ऐसा होता है, ठंड में काफ़ी बार होता है कि हाथ और पैर फटने लगते हैं, ड्राई एंड क्रैक्ड स्किन होने लगती है, तो इन तरह की कंडीशंस में लगाई जाती है इन तरह की जो हैंड क्रीम्स होती हैं उनको, जिनको हैंड्स एंड लेग्स दोनों पे ही अप्लाई किया जा सकता है। और किस कंडीशन में लगाई जाती है, तो देखिए एक्जिमा, जिसको कहा जाता है एटोपिक डर्मेटाइटिस। एक्जिमा और सोरियासिस में बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होती है। देखिए, एक्जिमा ऐसी कंडीशन होती है जहाँ ये छोटे छोटे स्पॉट्स बन जाते हैं स्किन पे और काफ़ी ज़्यादा ईचिंग यानी खुजली होती है इन तरह की स्पॉट्स में। जबकि सोरियासिस की अगर हम बात करें तो इस तरह के वाइट कलर के स्पॉट्स बनने लगते हैं। देखिए, वाइट एंड रेड कलर की एक तरह की पपड़ी सी जमने लगती है, जो कि आप कह सकते हैं डैंड्रफ की फॉर्म में इस तरह का सोरियासिस दिखता है। तो इन दोनों में ही डिफरेंस होता है एक्जिमा एंड सोरियासिस में। एंड डर्मेटाइटिस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो बच्चों देखिए, बहुत ही सिंपल भाषा में डर्मेटाइटिस, जहां भी आइटिस लगेगा आपको समझ जाना है इन्फ्लामेशन की बात हो रही है। एंड डर्मा मीन्स स्किन, तो स्किन की इन्फ्लामेशन जो कि किसी भी कारण से हो सकती है, स्किन पे ईचिंग हो रही है, स्किन पे किसी तरह की इरिटेशन हो रही है, तो उन तरह की कंडीशंस के लिए अप्लाई की जाती है इन तरह की हैंड क्रीम जिसमें यूरिया का इस्तेमाल किया जाता है। अगर यूरिया को लो कंसंट्रेशन यानी फाइव टू टेन परसेंट के कंसंट्रेशन में ऐड किया गया इन तरह की क्रीम्स में, तो ये देता है मॉइस्चराइजिंग एंड हाइड्रेटिंग इफेक्ट, तो स्किन को मॉइस्चराइज करने का काम करता है। अगर मीडियम कंडीशन मीडियम कंसंट्रेशन में इसको जो इसको ऐड किया गया है टेन टू ट्वेंटी परसेंट, तो ये एक्ट करता है as a keratolytic and anti inflammatory. Keratolytic क्या होता है बच्चों, देखिए ये ऐसी केराटोलाइटिक टर्म यूज़ किया जाता है ऐसी क्रीम्स के लिए, ऐसी चीज़ों के लिए जो कि स्किन की लेयर को ब्रेक करती है और स्किन के अंदर तक मॉइस्चर पहुंचाने का काम करती है इन तरह की चीज़ें, ताकि स्किन जो है वो हील हो सके। तो उन उन टर्म्स के लिए केराटोलाइटिक का इस्तेमाल किया जाता है। और अगर हाई कंसंट्रेशन यानी ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट के कंसंट्रेशन में ऐड किया जा रहा है यूरिया, तो ये एक्ट करता है therapeutic severe dry skin and skin condition, ऐसी स्किन कंडीशन जहां पर बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन हो रही है तो उसमें यूरिया की कंसंट्रेशन आप बढ़ी हुई देखेंगे उन तरह के प्रोडक्ट्स में, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव के आसपास होती है कंसंट्रेशन। तो इसका आंसर हमने देखा ऑप्शन ए यूरिया।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं the USP was published in which language आपसे पूछा जा रहा है बच्चों। आंसर इसका option D English and Latin. तो देखिए अगर हम बात करें यूएसपी की फुल फॉर्म की तो यूएसपी डिनोट करती है यूनाइटेड स्टेट्स फार्माकोपिया को, जिसको इनिशियली आपको ध्यान से सुनना है। देखिए इनिशियली इंग्लिश में पब्लिश किया गया था, जो इसका फर्स्ट एडिशन निकला था ईयर 1820 में, उसको इंग्लिश में पब्लिश किया गया था। बट जो इसके सब्सिक्वेंट एडिशंस निकले धीरे धीरे, जो भी जितने भी इसके एडिशंस आए हैं, अभी देखिए 2020 का आप एडिशन देख रहे हैं, तो इन इन तरह के एडिशंस में ओकेजनली लैटिन फ्रेजेस का भी इस्तेमाल किया गया है, लैटिन लैंग्वेज का भी इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए ऑप्शन डी करेक्ट है। ऑप्शन ए भी आप देख रहे हैं सिर्फ इंग्लिश, बट क्योंकि लैटिन फ्रेजेस का भी इस्तेमाल किया है तो इंग्लिश एंड लैटिन दोनों को ही हमें चूज करना है अपने ऑप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं देखिए which of the following is leukotriene receptor blocker. तो ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर ब्लॉकर का आपसे एग्जाम्पल पूछा जा रहा है। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन बी ज़ेफ्रील्यूकास्ट इसका एग्जाम्पल है। तो देखिए ज़ेफ्रील्यूकास्ट एक ऐसी ड्रग है जिसको बहुत सारे अलग अलग कंडीशन जहां पर ब्रोंकाइल स्मूथ मसल में कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, पर्सन को सांस लेने में दिक्कत हो रही होती है। कौन कौन सी ऐसी कंडीशन होती है, जैसे देखिए एस्थमा, एस्थमा जहाँ पर इस तरह से ब्रोंकस जो है वो पूरा ही स्वेल हो जाता है, सूज जाता है और ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने लगती है इन तरह के पर्सन्स को। तो इस तरह की कंडीशन के प्रोफाइलैक्सिस एंड क्रॉनिक ट्रीटमेंट के लिए दी जाती है ज़ेफ्रील्यूकास्ट, जो कि एक तरह की ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। एक्सरसाइज इंड्यूस ब्रोंकोस्पाज्म, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अगर विगरस एक्सरसाइज कर लें तो उनको सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो इस तरह की कंडीशंस में भी प्रिस्क्राइब की जाती है ज़ेफ्रील्यूकास्ट जैसी ड्रग, और एलर्जिक रेनिटिस में भी दी जाती है इस तरह की ड्रग। अब हम बात करें अगर देखिए कि किस तरह के रिसेप्टर को ब्लॉक करती है ज़ेफ्रील्यूकास्ट, तो सिस्टेनाइल ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर को ये इस तरह की ड्रग ब्लॉक करती है। ये रिसेप्टर्स देखिए हमारे जो ब्रोंकाइल स्मूथ मसल्स होते हैं उन पे ये प्रेजेंट होते हैं, और अगर ये रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाते हैं तो इस तरह की इन्फ्लामेशन ब्रोंकोस्पाज्म का काम करते हैं। देखिए ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन का काम करते हैं इस तरह के रिसेप्टर। तो जब इन तरह की ड्रग ज़ेफ्रील्यूकास्ट, जिसमें एग्जाम्पल है मॉन्टेलुकास्ट, बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल है, ज़ेल्यूटॉन, तो इस तरह की ड्रग क्या करती है, इन तरह के रिसेप्टर को ब्लॉक कर देती है ताकि ब्रोंकोस्पाज्म जैसी कंडीशन ना हो और ये हमारी ब्रोंकाइल स्मूथ मसल रिलैक्स हो जाए, पर्सन को सांस लेने में काफ़ी आसानी हो। तो इन तरह की कंडीशन में प्रिस्क्राइब की जाती है इस तरह की leukotriene receptor antagonist. Next question में आपसे पूछ रहे हैं देखिए which of the following is amphoteric solvent. इनमें से एम्फोटेरिक सॉल्वेंट का एग्जाम्पल आपसे पूछा जा रहा है बेसिकली। आंसर इसका ऑप्शन ए डीएमएफ। अगर हम फुल फॉर्म की बात करें डीएमएफ की तो इसकी फुल फॉर्म होती है देखिए एन एन डाईमिथाइल फॉर्मेल्डिहाइड, जो कि एक तरह का एम्फोटेरिक सॉल्वेंट है। एम्फोटेरिक सॉल्वेंट है, इसका मतलब क्या है कि इसमें दोनों ही एसिडिक और बेसिक प्रॉपर्टी दोनों ही प्रेजेंट होती हैं। एसिड के साथ अगर इसको रिएक्ट करवाया जाए तो एज अ बेस काम करता है ये, बेस के साथ रिएक्ट करवाया जाए तो एज अ एसिड काम करता है। और अच्छे से आपको एग्जाम्पल से हम अच्छे से समझाएंगे, पहले और कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं इसके बारे में।
बहुत सारी अलग अलग एप्लीकेशंस होती है इन तरह के एम्फोटेरिक सॉल्वेंट्स की। एग्जाम्पल की बात करें तो मोस्ट कॉमन इसका एग्जाम्पल वाटर है। और क्या है देखिए इथेनोल अमीन, डाईथाइल अमीन जैसे कि अभी हमने देखा था, and two amino two methyl one propanol भी इसका एग्जाम्पल है। यूज़ का कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो जो एक्सट्रैक्शन एंड प्यूरिफिकेशन प्रोसेस होती है केमिकल्स की, वहाँ इन तरह के सॉल्वेंट का इस्तेमाल किया जाता है ताकि दोनों ही पर्पस के लिए इसको एसिडिक बेसिक दोनों ही पर्पस के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सके। फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग में, बायोटेक्नोलॉजी में, as a cleaning agent, metal working में, पेंट्स एंड कोटिंग में एंड पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स को बनाने के दौरान इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम बात करें देखिए किस तरह से एक्ट करते हैं ये एम्फोटेरिक, अपने नेचर को किस तरह से ये एग्जर्ट करते हैं, तो देखिए हम बहुत कॉमन एग्जाम्पल है वाटर का। जब वाटर यहाँ पर बेस प्रेजेंट है, N H three ammonia present है, तो वाटर एक्ट करा है एज अ एसिड, जिसने क्या किया अपना हाइड्रोजन एटम जो है ये डोनेट कर दिया अमोनिया को, और इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ गया, तो देखिए H O negative and N H four positive ये बन गया जब ये एसिड की तरह एक्ट कर रहा था। अब प्रेजेंट है यहाँ पर एसिड, तो ये एक्ट कर रहा है एज अ बेस, जहाँ पर इसने क्या किया एक हाइड्रोजन आयन अपने अंदर अपने पास ले लिया, तो ये हो गया देखिए H three O positive and C L negative. तो इस तरह के सॉल्वेंट्स जो कि दोनों ही प्रॉपर्टी होती है जिनकी एसिडिक एंड बेसिक, उनको एम्फोटेरिक सॉल्वेंट कहा जाता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं monooxygenase are found in, monooxygenase कहाँ पर पाए जाते हैं वो बेसिकली आपसे पूछ रहे हैं, तो आंसर है इसका ऑप्शन ए माइक्रोजोम्स में पाए जाते हैं। अगर हम सेल की बात करें तो सेल्स के माइक्रोजोम में पाए जाते हैं मोनो ऑक्सीजनेज। क्या होते हैं देखिए ये माइक्रोसोमल मोनोऑक्सीजनेज बेसिकली जो हमारी सेल की एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है, देखिए ये सेल का पूरा ही स्ट्रक्चर है जहां अलग अलग आप कंपोनेंट्स देख रहे हैं, या माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम है, तो ये जो आप देख रहे हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहाँ पर बेसिकली ये पाया जाता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। और किसके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, किन तरह की सेल्स में ये पाया जाता है, तो livers, liver and other tissue में जो सेल्स होती है उनमें ये पाया जाता है। अब देखिए ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स में ही नहीं होता है मोनोऑक्सीजनेज, ये बहुत सारे एनिमल्स में, बर्ड्स में, इंसेक्ट्स में, वॉर्म्स में और भी बहुत सारे अलग अलग जो स्पीशीज होती हैं उनमें पाया जाता है इस तरह का ये ये माइक्रोसोमल मोनोऑक्सीजनेज, जिसमें अगर हम टाइप्स की बात करें तो आपको थोड़ा सा और ज़्यादा समझ में आएगा। तो देखिए सबसे पहले है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी, इसका बहुत बार आपने नाम सुना होगा जब भी हम कोई किसी तरह की साइकिल पढ़ते हैं मेटाबॉलिज्म की, तो इसमें ये बहुत ज़्यादा कॉमन है साइटोक्रोम पी फोर फिफ्टी। और दूसरा है देखिए फ्लेविन कंटेनिंग मोनोऑक्सीजनेज, जिसको एफ एम ओ के नाम से जानते हैं, and N A D P H cytochrome P four fifty reductase. तो ये तीनों ही एग्जाम्पल है माइक्रोसोमल मोनोऑक्सीजनेज का।
अब बात आती है कि इनके फंक्शन क्या होते हैं। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं इनके हमारी बॉडी में, जेनोबायोटिक मेटाबॉलिज्म करना, मतलब अगर किसी भी वजह से कोई फॉरेन सब्सटेंस बॉडी में एंटर कर दिया है, एंटर कर लिया गया है किसी भी कारण से, तो उसका डिटॉक्सिफिकेशन करना, मतलब वो हमारी बॉडी पे ज़्यादा असर ना डाल पाए, इस तरह का जेनोबायोटिक मेटाबॉलिज्म ये करता है उन फॉरेन सब्सटेंस के साथ। स्टेरॉइड हार्मोन सिंथेसिस करता है, कोलेस्ट्रॉल को कन्वर्ट करने का काम करता है ये टेस्टोस्टेरोन और एस्ट्रोजन में, तो बहुत ही बेसिक स्टेरॉइड हार्मोन है हमारी बॉडी के। फैटी एसिड का ऑक्सीडेशन करता है एंड विटामिन डी का मेटाबॉलिज्म करता है ताकि विटामिन डी हमारी बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो पाए। तो ये सारे ही फंक्शंस हमने देखे मोनो ऑक्सीजनेज के। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछना है, देखिए natural fat is stored in, natural fat कहाँ स्टोर होता है? डिफरेंट ऑप्शंस में से आंसर इसका ऑप्शन बी एडिपोज टिश्यू में स्टोर होता है नेचुरल फैट। अगर हम बात करें कहाँ प्रेजेंट होते हैं इस तरह के एडिपोज टिश्यू, तो देखिए सबक्यूटेनियस एडिपोज टिश्यू होते हैं जो कि हमारी स्किन के अंडर, अंडर द स्किन प्रेजेंट होते हैं। विसरल एडिपोज टिश्यू होते हैं जो कि, जो भी ऑर्गेन्स होते हैं उनके अराउंड पाए जाते हैं। और इंट्रामस्कुलर एडिपोज टिश्यू होते हैं जो कि मसल्स विद इन द मसल होते हैं, मसल्स में पाए जाते हैं। तो इन तीनों ही जगह पे स्टोर होता है हमारी बॉडी का सारा ही फैट। अगर हम बात करें नेचुरल फैट की तो इसे ट्राइग्लिसरॉल टीएजी के नाम से भी जानते हैं, जो कि प्राइमरीली हमने देखा स्टोर होता है कहाँ पर, एडिपोज टिश्यू की एडिपोसाइट्स फैट सेल में। तो ये भी आपको याद रखना है, एडिपोसाइट्स क्या होती हैं, फैट सेल्स होती हैं जहां पर सारे ही फैट स्टोर होता है। फंक्शन की अगर बात करें नेचुरल फैट की तो हमारी बॉडी को जितनी भी एनर्जी प्रोवाइड करता है, जब भी हम खाना खाते हैं तो ये इस तरह के जो फैट्स होते हैं वही हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं और एनर्जी को रिजर्व करके रखते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पे हम उसका इस, हमारी बॉडी उसका इस्तेमाल कर सके। इंसुलेशन एंड थर्मो रेगुलेशन, हमारी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करने के, करके रखने के लिए फैट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। Hormone regulation and signalling, hormone जितने भी हमारी बॉडी में जिस तरह से काम करते हैं, फैट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है उसमें और प्रोटेक्शन करते हैं हमारे जितने भी ऑर्गेन्स हैं और टिश्यूज़ हैं उनका। तो ये सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं हमारी बॉडी के नेचुरल फैट्स के। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं आपसे, देखिए acrolein test is given by, acrolein test इनमें से किस एजेंट के द्वारा दिया जाता है, आपसे ये पूछा जा रहा है। आंसर इसका ऑप्शन डी ग्लिसरॉल के द्वारा दिया जाता है। अब देखिए एक्रोलिक टेस्ट का बेसिक जो प्रिंसिपल होता है, किसी भी टेस्ट सैंपल में फैट प्रेजेंट है या नहीं, इसका फैट एंड ऑयल प्रेजेंट है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए किया जाता है इस तरह का एक्रोलिक टेस्ट, जो कि एक तरह का देखिए क्वालिटेटिव टेस्ट है। फैट्स एंड ऑयल की प्रेजेंस पता लगाने के लिए किया जाता है कि किसी भी सैंपल में वो है या नहीं, जहां पर जो सैंपल है उसे रिएक्ट करवाया जाता है किसके साथ, पोटेशियम बाइसल्फेट के साथ। अगर पूरे रिएक्शन की हम बात करें तो देखिए सैंपल को टेस्ट ट्यूब में रखा जाता है, कुछ क्रिस्टल उसमें डाले जाते हैं पोटेशियम बाइसल्फेट के, और फिर ये जो पूरा ही मिक्सचर है उसको हीट किया जाता है। अगर किसी एक तरह की ओडर आ रही है उस सैंपल में से, एक तरह की स्मेल सी आ रही है जो कि पंजेंट है और इरिटेटिंग है, इसका मतलब इस सैंपल में से एक्रोलिक एसिड जो है वो रिलीज, एक्रोलिक गैस जो है वो रिलीज हो रही है और इसी एक्रोलिक गैस की ही इस तरह की पंजेंट स्मेल होती है और ये कंफर्म करती है कि सैंपल में ऑयल एंड फैट प्रेजेंट है। अगर हम देखिए पूरा रिएक्शन की बात करें हमारे, तो हमें सबको पता है जो ट्राइग्लिसराइड होते हैं जब उन वो जब उनका हम रिएक्शन करवाते हैं तो वो कन्वर्ट होते हैं ग्लिसरॉल एंड फैटी एसिड में। और हमारे सैंपल में देखिए क्योंकि ऑयल एंड फैट प्रेजेंट है, इसका मतलब ग्लिसरॉल भी प्रेजेंट होगा। जब उसको हीट किया जाएगा तो वो कन्वर्ट हो जाएगा ग्लिसरॉल में। अब यही ग्लिसरॉल देखिए रिएक्ट किया किसके साथ, पोटेशियम बाइसल्फेट के साथ, और इसने बना दिया किसको, एक्रोलिन को। एक्रोलिन गैस जो है ये रिलीज हुई और इसी गैस की पंजेंट स्मेल थी। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सिंगल बॉन्ड से डबल बॉन्ड में भी कन्वर्ट हो गया, जहाँ पर टू मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर भी रिलीज हुए हैं। तो ये पूरा ही केमिकल रिएक्शन होता है। और टेस्ट का हमने देखा किसके लिए किया जाता है, ऑयल एंड फैट्स के लिए किया जाता है। पूछ रहे हैं आपसे देखिए एंटीबॉडीज आर, एंटीबॉडीज क्या होती हैं इनमें से, तो आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन ए ग्लाइकोप्रोटीन। एग्जाम में बच्चों आपको सारे अपने ऑप्शंस को पढ़ना है, अच्छे से समझना है और उसके बाद अपने आंसर तक पहुंचना है। वीडियो में हमारे पास टाइम की थोड़ी कमी होती है तो हम डायरेक्ट आंसर तक पहुंचते हैं अपने। देखिए एंटीबॉडीज को ग्लाइकोप्रोटीन क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जिन पे शुगर मॉलिक्यूल अटैच होता है। तो ये आपको याद रखना है, ग्लाइकोप्रोटीन और नॉन ग्लाइकोप्रोटीन कंपोनेंट्स में ये डिफरेंस होता है कि ग्लाइकोप्रोटीन में प्रोटीन से एक तरह का कार्बोहाइड्रेट या शुगर मॉलिक्यूल अटैच होता है, नॉन ग्लाइकोप्रोटीन में ऐसा नहीं होता है। स्पेशली देखिए एंटीबॉडीज में स्पेशली जिसका बहुत ज़्यादा नाम लिया जाता है वो है इम्यूनोग्लोबुलिन्स। इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो है देखिए इस तरह की प्लाज्मा सेल्स होती हैं जो कि प्रोड्यूस करती हैं इम्यूनोग्लोबुलिन्स, जो कि वाइट ब्लड सेल्स होती हैं। प्लाज्मा सेल क्या होती है, हमारी वाइट ब्लड सेल होती हैं जो कि इन तरह की इम्यूनोग्लोबुलिन्स को रिलीज करती हैं। किसके रिस्पॉन्स में, अगर उसे लगता है किसी भी तरह का फॉरेन इन्वेडर यानी बैक्टीरिया और वायरस हमारी बॉडी में एंटर किया है तो हमारी जो प्लाज्मा सेल होती हैं वो इस तरह के इम्यूनोग्लोबुलिन्स बनाने लगती हैं और अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है हमारी बॉडी। अगर हम टाइप बात करें कि कितने तरह की एंटीबॉडीज़ होती हैं तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं I G A, I G D, I G E, I G G and I G M. तो ये बेसिक फाइव टाइप्स की होती हैं एंटीबॉडीज़ जो कि हमारी प्रोड्यूस की जाती है हमारे प्लाज्मा सेल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं देखिए emetine is used in the treatment of, emetine को किसके ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है? डिफरेंट ऑप्शंस में से बच्चों आंसर इसका ऑप्शन भी अमेबियासिस के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल की जाती है इमिटिन। अब देखिए अगर हम बात करें एमीबियासिस होती क्या है तो ये एक तरह का एमोबिक डाइसेंट्री के नाम से भी इसको जानते हैं। एक तरह का इंटेस्टाइन का इन्फेक्शन होता है जो कि पैरासाइट एंड अमोइबा हिस्टोलिका के कारण होता है। तो ये पैरासाइट का नाम बच्चों बहुत ही कॉमन है, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो प्लीज़ इसको ज़रूर याद रखें आप। अब अगर बात करें इमिटिन की तो इसको किस तरह के देखिए किन किन तरह के एमीबियासिस की ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो देखिए इंटेस्टाइनल अमीबियासिस जो कि अभी हमने देखा जो हमारे ल्यूमन में होती है, जो कि पर्सन के ल्यूमन में होती है, इंटेस्टाइन में होती है, एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल अमीबियासिस जो कि हिपैटिक, पल्मोनरी एंड सेरेब्रल किसी भी रीजन में अगर इस तरह का पैरासाइट ने अफेक्ट कर दिया है, हिपैटिक रीजन में, पल्मोनरी जो सांस लेते हैं हम उन उसके रीजन में, सेरेब्रल रीजन में, तो भी इस तरह का एमेटिन जैसी ड्रग जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है डॉक्टर्स के द्वारा। एंड अमेबिक डाइसेंट्री जो कि हमने देखा हमारे इंटेस्टाइन में ही हो रही थी, तो इन सारी कंडीशन में दी जाती है इमेटिन को, जिसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की अगर हम बात करें तो देखिए जो पैरासाइट होते हैं उनकी प्रोटीन सिंथेसिस को ये इनहिबिट करती हैं, प्रोटीन बनने नहीं देती हैं पैरासाइट्स के जो सेल्स होती हैं उनमें। अगर प्रोटीन नहीं बन रहा है तो सेल का स्ट्रक्चर ऑटोमेटिकली डिस्टर्ब हो जाता है, मेटाबॉलाइज नहीं कर पाती हैं सेल और सेल की डेथ हो जाती है। तो इस तरह का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है इस तरह की, इस तरह की जो हमारी इमेटिन ड्रग होती है उनका। नेक्स्ट पूछना देखिए ibuprofen belongs to which schedule, किस शेड्यूल से बिलोंग करती है आइबुप्रोफेन? तो आंसर इसका option D, schedule H category की ड्रग है, जो कि देखिए शेड्यूल एच की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो ये होती है to be sold on retail under the prescription of registered medical practitioner only. सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पे ही इस तरह की मेडिकेशंस दी जाती हैं। अगर हम इंडिया की बात करें, बाकी अदर जो दूसरी कंट्रीज होती हैं उनमें बहुत सारे कंट्रीज में ये ओवर द काउंटर भी होती है। कैटेगरी किस कैटेगरी की है तो non steroidal anti inflammatory drug है ये, जो कि बहुत सारी जो पेन मैनेजमेंट होती है, हेडेक, अर्थराइटिस, जो मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स आते हैं उनमें ली जाती है जो पेशेंट्स होते हैं उनके द्वारा। फीवर को कम करने के काम में आती है, इन्फ्लामेशन सूजन को कम करने के काम में आती है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस एंड ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए इन तरह के पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब की जाती है डॉक्टर्स के द्वारा। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा आपको इस वीडियो से। बहुत मेहनत लगती है बच्चों आप तक हर कंटेंट हमें पहुंचाने में, तो हमें Support ज़रूर करें, हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर किया करें, पसंद आए वीडियो तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, और अगर कोई भी तरह का सवाल आपके मन में किसी भी तरह का तो कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में बच्चों, तब तक आप सब लोग अपना ध्यान रखें। ये कुछ हमारे रिलेटेड वीडियोस के लिंक है जिन पे क्लिक करके आप इनको देख सकते हैं। दोस्तों LEARNINGPHARMACY.IN पे आने के लिए और ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में।